Hello friends, happy home garden Asha की चैनल में आप सभी को वेलकम है। चलिए आज मैं कौन कौन सी फ्री अप फ्लावरिंग प्लांट, वो भी परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट मेरे को फ्री में मिल गया। कैसे मिल गया और क्या लेने को गई थी मैं आपको बोल दूँगी। एक्चुअली मैंने रोज़ nursery गार्डन को विज़िट किया, उधर देख सकते हैं आप इतना रोज़ flower plants है। एक्चुअली रोज़ का fertilizer लेने को, रोज़ मतलब रोज़ फ्लावर के लिए मैं fertilizer और flower plant पॉट लेने के लिए गई थी। उसके साथ मेरे को भी free flowering permanent flowering plants भी मिल गए और इतना अच्छे अच्छे पॉट्स थे इनके पास। मैं एक्चुअली माली को पूछा रोज़ के लिए आप क्या क्या fertilizer डालते हैं जो आपके nursery में इतना अच्छा सा खिल के भर के फूल आते हैं। इसलिए माली ने उनके पास जो fertilizer डालते हैं वो मेरे को दिया है, वो भी मैंने आपको अगले वीडियो में नहीं तो एंड पे दिखा दूंगी। एंड तक रहिए, अच्छा लगे तो वीडियो लाइक kariye, कमेंट kariye, शेयर kariye फ्रेंड्स। चलिए अभी आपको मैं बोलूँगी मेरे को कौन कौन से फ्री ऑफ कॉस्ट मतलब फ्री मिल गए। मैं grow bag लेने को गई थी, पॉट्स को लेने गई थी और रोज़ के बारे में fertilizer भी लेने को गई थी। माली ने मेरे को रोज़ का fertilizer भी दे दिया। rose flower plant का fertilizer के साथ पॉट्स grow bags लेके और free of cost permanent flowering plants भी मेरे को फ्री में मिल गए। वो कौन कौन से प्लांट्स मिला है वो मैं दिखा दूंगी। चलिए इधर देखिए, यही मैंने प्लांट्स उनके पास लेके आई थी। बहुत सुंदर फूल भी उधर छोड़े थे और बहुत सारे प्लांट्स ऐसे मतलब क्या है ना, कभी-कभी पानी नहीं मिलता है ना, बहुत सारे प्लांट्स डाई हो जाते हैं, मतलब मर सकते हैं और ज़्यादा रहे तो भी क्राउड हुआ तो भी उनको मुश्किल होता है। इसलिए उन्होंने माली ने मेरे को ये चार पांच flowering plants और थोड़ा सीड्स भी दिया है मेरे को, वो लेके आई थी। अभी इधर मैं लगा दूंगी। ऑलरेडी मेरे पास पॉट्स है, वो पॉट्स में मैं ये flower plants को लगा दूंगी। उसमें से मेरे को मिला है कॉस्मॉस। आप कॉस्मॉस में बहुत सारे वैरायटीज़ है, पिंक, येलो, वाइट और डार्क पिंक, इतना अच्छा कलर्स, ऑरेंज कलर, वो सभी थे उधर।
मेरे को भी एक तीन चार कलर दिया है, पता नहीं है कौन कौन सा कलर है, मगर फूल आने के बाद ही पता चलेगा कॉस्मॉस। और सेकंड वाला मेरे को मिला है जीनिया। आपको पता है जीनिया, ये एटलीस्ट आपको सेवेंटी हाँ सीड्स लिए तो सेवेंटी फाइव आपको पैकेट में मिलेगा जीनिया का सीड्स। मेरे को चार हाँ चार पाँच माली ने मेरे को दिया है जीनिया प्लांट, वो भी मैंने दिखा दूँगी। जीनिया दिया है, कॉस्मोस दिया है और ये क्या बोलते हैं पिटूनिया वैरायटी का वो कॉमन फ्लावरिंग रहता है मैक्सिकन का, वही वो भी दिया था। वो भी बहुत मतलब एक बार लगा दिया तो आपके गार्डन में ये जीनिया है, देखिए ये जीनिया है, वो वो भी वैरायटी का एक बार आपके गार्डन में आ गए तो ऐसे समझिए कितना भी आप उकड़ के फेंक दिया तो भी नहीं जाएगा, मतलब तब तक नहीं जाएगा आप सब पूरा ख़त्म करते, क्योंकि ये बीज किधर किधर गिरते हैं उधर सभी पूरा उग जाता है। इतना अच्छे फूल मतलब गार्डन इतना अच्छा सुंदर दिखेगा ना ये कॉस्मोस का। ये यही है, ये पिटूनिया मैक्सिकन वैरायटी करके बोल रहे थे, मेरे को पता नहीं है, मगर वो बोला ये एक नाम। वो भी चार प्लांट दिया है, जीनिया का चार प्लांट और ये कॉस्मोस का। अभी देखिए यही कॉस्मोस है, मैं छोटे पॉट में लगा रही हूँ, बाद में थोड़ा सा ग्रो होने के बाद उसको रीपॉटिंग कर दूँगी, क्योंकि ऑलरेडी छोटे-छोटे प्लांट में ही थोड़ा-थोड़ा मतलब क्या है ना वो बड्स ऑलरेडी आ रहा है। आप देख सकते हैं इधर मैंने कभी भी चार पांच पॉट मिट्टी भर के रख देती हूँ। कभी भी ऐसे प्लांट लेके आ गए तो तुरंत हम र-, मतलब प्लांटिंग कर सकते हैं। कोकोपीट रहता है, नॉर्मल सॉइल रहता है, सैंड रहता है और कौडंग का भी रहता है। सभी मैं मिक्स करके थोड़ा सा ड्राई करके पॉट खाली रखती हूँ। ऐसे कभी भी nursery से हो या फ्रेंड से हो, किसी से पास लेके आई तो वो मिट्टी में लगा के छोड़ देती हूँ। बाद में इसको ट्रांसफ़र करती हूँ बड़ा पॉट में। अभी मैं छोटे-छोटे पॉट में ही ये जीनिया का, कॉस्मोस का भी लगा रही हूँ। और आपको दिखाना था रोज़ का fertilizer कौन सा दिया है मेरे को माली ने, मतलब वो भर के फूल आएगा करके बोल रहा था, पता नहीं। मैं, मैंने तो एक आधा बॉटल मतलब क्या है ना वो ऑलरेडी यूज़ करते ना वही बॉटल मैंने लेके आई थी। मैंने बोला दूसरा नया वाला नहीं चाहिए, वो छोटा वाला जो आप ऑलरेडी यूज़ किया है वही दे दो करके बोल के पैसे दे के, उम, शायद वो कितना सौ रुपया ले लिया मेरे से, क्योंकि ऑलरेडी यूज़ किया था, वही मैंने लेके आई हूँ, वो भी मैं आपको दिखा दूँगी।
एक गार्डनर कहाँ भी गए तो उनको अच्छा लगता है flower plants खरीद कर लेके आने के लिए और पॉट्स भी चाहिए होता है, fertilizer चाहिए होता है। इसलिए दूसरे दूसरे nursery को हम विजिट किया तो ये सभी इंफॉर्मेशन हमको भी मिलेगा और सस्ते में plants भी मिलेंगे। Thank you friends, thank you. अच्छे लगे तो सब्सक्राइब kariye, लाइक kariye, कमेंट kariye। अगले वीडियो पे नोटिफिकेशन ऑन करके रखिए।